दोस्तों IQ अपना upcoming smartphone IQ Z9 Turbo rebranding के साथ IQ Z9S के साथ इंडिया में launch होने वाली है सुआज की वीडियो में हम बात करेंगे IQ Z9S में हमें कौन-कौन से नई और कमाल के feature दिखने को मिल जाएंगे साथ ही smartphone इंडिया में कब तक launch हो जाएगा और इस smartphone का इंडिया में price क्या रहने वाला है तो जलिए इस वीडियो को जल्दी से start करते हैं सबसे पहले बात करेंगे इस smartphone पे looks and design की तो इस smartphone का looks and design आपको IQ Z9 Turbo की तरह ही देखने को मिल जाएगा बैक साइड पर आपको same drive का looks and design देखने को मिल जाएगा क्योंकि काफी जादा soft हो जाओगे उसके price को जान करके तो सबसे पहले बात करेंगे इस smartphone के highlighted feature की जिसकी वज़ा से आप इस smartphone को खरिदना चाहते हो वह है smartphone का processor यहाँ पर आपको काफी कम budget में Qualcomm Snapdragon 8S Gen3 का latest chipset देखने को मिल जाएगा जो कि octa core होने वाला है और 3.0 GHz का refresh देने वाला है single core होगा 2.8 GHz quad core का support मिलेगा plus 2.2 GHz का आपको tri core का support देखने को मिल जाएगा और overall RAM आपको 12 GB तक देखने को मिल जाएगी 8 GB का आपको तो RAM देखने को मिलेगा base variant पर बाकी आपको virtual RAM का support देखने को मिल जाएगा बाकी smartphone का जो display होगा वो यहाँ पर आपको 6.7 GHz का बड़ा सा AMOLED display देखने को मिलेगा full ID plus होने वाला है 144 सच का refresh rate देखने को मिल जाता है और bezel less होगा और punch hole cutout के साथ display आने वाला होगा यानि कि display में आपको यहाँ पर आप content watching काफी अच्छे तरीके से कर पाऊगे तो मेरे हिसाब से तो इस budget के हिसाब से यह smartphone काफी जवरदस्त रहने वाला है बाकी smartphone पे processor के अलावा smartphone का जो camera होगा नो काफी तगड़ा रहने वाला है 50 megapixel का आपको camera मिलेगा up to 10x digital zoom कर पाऊगे wide angle primary camera होगा 7 8 megapixel का ultra wide angle camera दिखने को मिलेगा वाई यह support के साथ आने वाला है तो photography और videography next level दिखने को मिल जाएगा 4K 30fps में आप videos को record कर लोगे याने की smartphone पे processor के अलावा camera भी top level का दिखने को मिल जाता है बागे 16 megapixel का आपको wide angle selfie camera दिखने को मिलेगा और full HD 30fps में आप यहां से video record कर पाओगे इसके अलावा इस smartphone पे 6000 mh की बड़ी सी battery देखने को मिलेगी और 80 Watt का fast charging support भी देखने को मिल जाएगा IQ Z9S series में तो यह तो होगे इस smartphone के काफी कमाल के feature इसके अलावा इहां पर आपको Android version 14 का support देखने को मिलेगा साथ ही आपको 256 GB तक internal memory देखने को मिल जाएगी और 5G का भी connectivity देखने को मिल जाता है water resistant और dust resistant भी देखने को मिल जाएगा अब फाइन दोस्तों बात करते है smartphone के price की जो कि इंडिया में आपको देखने को मिलेगी तो जो expected price देखने को मिल सकता है तो काफी सारे लोग soft हो गए क्योंकि इतने कम budget पर इतने सारे specs चनम है जो है IQ Z9S में हमें अगस्त के महिने में launch होते वे देखने को मिल सकता है यह price जो है expected price है काफी दिनो दिन थोड़ा सा कम होते जा रहा है पहले स्मार्टफोन का price लगबग 24,000 रुपय के आसपास बताया जा रहा था बड़ा गाश्वेटेट प्राइस लगबग 20,000 रुपय होगा तब हमारे लिए काफी ज़्यादा वर्थित होगा इतना ज़्यादा वेट करना बागे दोस्तों आपको इस स्मार्टफोन कैसा लगा नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो पसना आए तो वीडियो को लाइक करते वेज चैनल को भी सस्क्राइब कर लेना मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में